डब्ल्यूएचओ लंबाई दर आयु परसेंटाइल वृद्धि चार्ट पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम जानेंगे दो तरह के परसेंटाइल वृद्धि चार्ट, वृद्धि संकेतक, वृद्धि के संकेतकों के लिए अंकित किए गए बिंदु। आइए शुरू करने से पहले हम समझें कि परसेंटाइल वृद्धि चार्ट क्या हैं। ये वो चार्ट हैं जो आपको एक शिशु के वृद्धि को समझने के लिए बनाए गए हैं। इन चार्ट को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के एम जी आर एस के माध्यम से बनाया गया था। M G R S multi centre growth reference study है। छह अलग-अलग देशों के 8,500 चुने हुए शिशुओं को मापा गया। वो शिशु Bharat, Brazil, Ghana, Norway, Oman और अमेरिका के थे। सभी शिशु अलग-अलग सांस्कृतिक क्षेत्र से थे। उन शिशुओं में तीन चीजें एक जैसी रखी गईं। उन सभी को स्तनपान कराया गया था। उन सभी का टीकाकरण किया गया था। वे सभी स्वच्छ वातावरण में पले थे। इन सभी बातों से ये पता चलता है कि अलग-अलग देशों के सभी शिशु एक समान तरीके से पले बड़े थे। इसका मतलब है कि पर्यावरण ने उनके वृद्धि में एक खास भूमिका निभाई थी। सही वृद्धि के लिए भरपूर पोषण, अच्छा स्वास्थ्य और स्वच्छता की जरूरत होती है। हर आयु और लिंग के लिए औसत वजन और लंबाई का फैसला लिया गया। वृद्धि चार्ट एक शिशु की लंबाई और वजन की तुलना बाकी के शिशुओं से करते हैं। इन सभी शिशुओं की आयु और लिंग तुलना किए जाने वाले शिशु के समान है। ये चार्ट शुरुआत में ही चेतावनी देते हैं कि एक शिशु में वृद्धि की समस्या है। इस ट्यूटोरियल में हम दो प्रकार के परसेंटाइल वृद्धि चार्ट पर बात करेंगे। हर वृद्धि चार्ट का इस्तेमाल एक खास वृद्धि संकेतक को मापने के लिए किया जाता है। वृद्धि संकेतकों को वृद्धि आंकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वृद्धि संकेत एक शिशु की आयु और माप को एक साथ ध्यान में रखते हैं। पहला वृद्धि संकेत लंबाई दर आयु है।
दूसरा वज़न दर आयु है। ये संकेतक हफ्तों, महीनों या वर्षों में वृद्धि चार्ट पर अंकित किए जाते हैं। यह हमें किसी भी तरह की वृद्धि में समस्या को पहचानने में मदद करते हैं। शिशु के लिंग के हिसाब से वृद्धि चार्ट का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। इस ट्यूटोरियल में इस्तेमाल किए गए वृद्धि चार्ट वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से हैं। वे शून्य से दो वर्ष की आयु वर्ग के शिशुओं के लिए हैं। ये वृद्धि चार्ट उनकी वेबसाइट www.who.int पर उपलब्ध हैं। कृपया शिशु के लिंग के अनुसार उपयुक्त चार्ट का इस्तेमाल करें। उन्हें डाउनलोड करें और प्रिंट करें। अब आइए पहले प्रकार के परसेंटाइल वृद्धि चार्ट के बारे में जानें। यह लंबाई दर आयु वृद्धि चार्ट है। इसका इस्तेमाल लंबाई दर आयु वृद्धि संकेतक को अंकित करने के लिए किया जाता है। यह संकेतक उन शिशुओं की पहचान करने में मदद करते हैं जो स्टंटेड या लंबाई में छोटे हैं। ऐसे शिशुओं को लंबे समय तक कुपोषण या किसी तरह की बीमारी बार-बार रही होगी और आयु के हिसाब से लंबे शिशुओं की भी पहचान की जा सकती है। इन चार्टों में नीचे की ओर क्षैतिज संदर्भ रेखा एक्स अक्ष है। यह आयु दिखाता है। सटीक आयु को जन्म से लेकर दो वर्ष की आयु तक के सप्ताहों और महीनों में अंकित किया जाता है। बाईं ओर वाली सीधी संदर्भ रेखा वाई अक्ष है। यह सेंटीमीटर में लंबाई दिखाती है। सलेटी रंग वाली पतली क्षैतिज रेखाएँ लंबाई में एक सेंटीमीटर की वृद्धि दिखाती हैं। आइए इन चार्टों में लंबाई दर आयु अंकित करना सीखें। सबसे पहले एक्स अक्ष पर एक बिंदु से सटीक आयु, महीनों और वर्षों का निशान लगाएँ। फिर वाई अक्ष पर लंबाई को एक बिंदु से निशान लगाएँ। उस बिंदु को बढ़ाकर जुड़ी हुई क्षैतिज रेखा तक खींचें, जहां पर आयु के लिए बिंदु लगाया था। आयु के लिए लगाए हुए बिंदु को बढ़ाकर सीधी रेखा तक खींचें। वह बिंदु जहां दो रेखाएँ मिलती हैं, उसे रेखांकन बिंदु कहते हैं।
हर शिशु के लिए साप्ताहिक या मासिक माप के लिए बिंदु लगाए जाते हैं। ये जांच लें कि क्या अंकित किए गए बिंदु का मतलब सही है या नहीं। यदि जरूरी लगे तो शिशु को फिर से मापें। उदाहरण के लिए, शिशु की लंबाई पिछली बार की मापी हुई लंबाई से कम नहीं होनी चाहिए। यदि ऐसा है तो पिछली बार के माप में कुछ गलती थी। आइए एक उदाहरण से इस चार्ट पर अंकित बिंदुओं को समझते हैं। यह रेखा चित्र दिखाता है अनीता की आयु के हिसाब से उसकी लंबाई कुछ महीनों में तीन बार अंकित की गई। उस समय अनीता की आयु तीन महीने और लंबाई चौंसठ सेंटीमीटर थी। अब यहाँ इस समय अनीता छह महीने की आयु में सत्तर सेंटीमीटर लंबी थी और यहाँ इस बिंदु पर एक वर्ष की आयु में उसकी लंबाई 78 सेंटीमीटर थी। अब वृद्धि चार्ट पर पाँच घुमावदार रंगीन रेखाओं के बारे में जानेंगे। ये घुमावदार रेखाएँ खास परसेंटाइल बताती हैं। वे तीसरे, पंद्रहवें, पचासवें, पचासी और सतानवे परसेंटाइल हैं। तीसरे और सतानवे परसेंटाइल को लाल रंग की रेखाओं से दिखाया गया है। पंद्रहवें और पचासी परसेंटाइल को नारंगी रंग की रेखाओं से दिखाया गया है। पचासवें परसेंटाइल को हरे रंग की रेखा से दिखाया गया है। ये परसेंटाइल शिशु के माप का स्तर बताते हैं। आइए हर परसेंटाइल रेखा को खास उदाहरणों के साथ समझते हैं। इस रेखा चित्र में माधव की लंबाई तीसरी परसेंटाइल रेखा पर अंकित है। इसका मतलब है कि उसकी आयु के सत्तानवे प्रतिशत शिशु उससे लंबे हैं। उसकी आयु के केवल तीन प्रतिशत शिशु उससे कम लंबे हैं। इस रेखा चित्र में अनु की लंबाई पंद्रहवें परसेंटाइल रेखा पर अंकित है। इसका मतलब है कि उसकी आयु के पचासी प्रतिशत शिशु उससे लंबे हैं। उसकी आयु के केवल पंद्रह प्रतिशत शिशु उससे कम लंबे हैं। इस रेखा चित्र में प्रिया की लंबाई पचासवें परसेंटाइल रेखा पर अंकित है। पचास प्रतिशत शिशुओं की लंबाई इसी परसेंटाइल रेखा पर होती है।
इसीलिए प्रिया की लंबाई उसकी आयु के शिशुओं में औसत लंबाई है। इस रेखा चित्र में रोहन की लंबाई पचासी परसेंटाइल रेखा पर अंकित है। इसका मतलब है कि उसकी आयु के 15 प्रतिशत शिशु उससे लंबे हैं। उसकी आयु के पचासी प्रतिशत शिशु उससे कम लंबे हैं। इस रेखा चित्र में फातिमा की लंबाई सत्तानवे परसेंटाइल पर अंकित है। इसका मतलब है कि उसकी आयु के तीन प्रतिशत शिशु उससे लंबे हैं और उसकी आयु के सत्तानवे प्रतिशत शिशु उससे कम लंबे हैं। अब आइए जन्म से दो वर्ष की आयु तक के शिशु की औसत लंबाई पर बात करें। यह लंबाई दर आयु वृद्धि चार्ट में पचासवें परसेंटाइल रेखा के बराबर है। एक लड़की की जन्म पर औसत लंबाई उनचास सेंटीमीटर होती है। एक महीना होने पर एक लड़की की औसत लंबाई चौवन सेंटीमीटर होती है। तीन महीने में यह साठ सेंटीमीटर होती है। छह महीने में यह छियासठ सेंटीमीटर होती है। एक वर्ष में यह चौहत्तर सेंटीमीटर होती है। दो साल की आयु में एक लड़की की औसत लंबाई छियासी सेंटीमीटर होती है। एक लड़के के जन्म पर औसत लंबाई 50 सेंटीमीटर होती है। एक महीना होने पर एक लड़के की औसत लंबाई 55 सेंटीमीटर होती है। तीन महीने में यह इकसठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होती है। छह महीने में यह सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होती है। एक वर्ष में यह छिहत्तर सेंटीमीटर होती है। दो वर्ष की आयु में एक लड़के की औसत लंबाई अट्ठासी सेंटीमीटर होती है। दूसरे परसेंटाइल वृद्धि चार्ट को वज़न दर आयु वृद्धि चार्ट कहा जाता है। इसी श्रृंखला के एक अन्य ट्यूटोरियल में इसके बारे में बताया गया है। वृद्धि से जुड़ी समस्याओं पर भी इसी ट्यूटोरियल में बात की गई है। अधिक जानकारी के लिए कृपया हमारी वेबसाइट पर जाएँ। अब यह ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
डब्ल्यूएचओ वज़न दर आयु परसेंटाइल वृद्धि चार्ट पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम जानेंगे वज़न दर आयु परसेंटाइल वृद्धि चार्ट पर अंकन, वृद्धि संकेतकों के लिए अंकित किए गए बिंदुओं को समझना, वृद्धि चार्ट पर समस्याओं को पहचानना। इसी श्रृंखला के एक अन्य ट्यूटोरियल में परसेंटाइल वृद्धि चार्ट की बात भी की गई है। उस ट्यूटोरियल में वृद्धि चार्ट और अंकन की मूल बातें बताई गई हैं। पहले प्रकार के परसेंटाइल वृद्धि चार्ट लंबाई दर आयु को भी समझाया गया है। यह ज़रूरी है कि आप इस ट्यूटोरियल को देखने से पहले उसे देखें। अधिक जानकारी के लिए कृपया हमारी वेबसाइट पर जाएँ। अब दूसरे प्रकार के परसेंटाइल वृद्धि चार्ट के बारे में और बातें जानेंगे, जो है वज़न दर आयु वृद्धि चार्ट। वज़न दर आयु वृद्धि चार्ट शिशु की आयु के अनुसार शरीर के वज़न को दिखाता है। वज़न दर आयु चार्ट पर y अक्ष वज़न किलोग्राम में दिखाता है। क्षैतिज रेखाओं का मतलब है वज़न में 0.2 किलोग्राम या 200 ग्राम की वृद्धि। X अक्ष आयु दिखाता है। यह शून्य से शुरू होता है, जो जन्म के समय होता है। आयु शून्य से दो वर्ष की आयु के पूरे हुए महीनों और वर्षों में अंकित की जाती है। आइए इस चार्ट में वज़न दर आयु को अंकित करना समझें। सबसे पहले x अक्ष पर सटीक आयु यानी महीनों और वर्षों का निशान लगाएँ। फिर y अक्ष पर वज़न को एक बिंदु से निशान लगाएँ। इस बिंदु को बढ़ाकर जुड़ी हुई क्षैतिज रेखा तक खींचें, जहाँ आयु के लिए निशान लगाया था, और अब आयु के लिए निशान लगाए गए बिंदु को बढ़ाकर जुड़ी हुई सीधी रेखा तक खींचें। जिस बिंदु पर खींची हुई दो रेखाएँ मिलती हैं, उसे रेखांकन बिंदु कहा जाता है। हर शिशु का साप्ताहिक या मासिक माप का बिंदु अंकित किया जाना चाहिए। बगल-बगल के बिंदुओं को हमेशा एक सीधी रेखा से जोड़ें। यह शिशु के किसी भी वृद्धि में समस्या को पहचानने में मदद करेगा। आइए एक उदाहरण से इस चार्ट पर अंकित बिंदुओं को समझते हैं।
यह रेखा चित्र दिखाता है कि अमित का आयु के हिसाब से वज़न छह महीने में तीन बार अंकित किया गया है। एक महीने की आयु होने पर अमित का वज़न 4.4 किलोग्राम था। यह लगभग पचासवें परसेंटाइल पर है। इसका मतलब है कि वह जन्म के एक महीने के बाद औसत वज़न का था। तीन महीने की आयु में उसका वज़न 6.5 किलोग्राम था। यह पचासवीं परसेंटाइल रेखा से थोड़ा ऊपर है। इसका मतलब है कि वह तीन महीने की आयु में औसत वज़न का है। छह महीने की आयु में उसका वज़न 8.8 किलोग्राम था। यह पिचासवीं परसेंटाइल रेखा पर है। इसका मतलब है कि अमित छह महीने की आयु में औसत से ज़्यादा वज़न का है और उसकी आयु के 15 प्रतिशत शिशुओं का वज़न उससे ज़्यादा है। उसकी आयु के पिचासी प्रतिशत शिशुओं का वज़न उससे कम है। अब आइए एक शिशु के औसत वज़न के बारे में और जानें। यह वज़न दर आयु वृद्धि चार्ट में पचासवीं परसेंटाइल रेखा के बराबर है। एक लड़की का जन्म पर औसत वज़न 3.2 किलोग्राम होता है। एक महीने की आयु में एक लड़की का औसत वज़न 4.2 किलोग्राम होता है। तीन महीने में यह 5.8 किलोग्राम होता है। छह महीने की लड़की का औसत वज़न 7.3 किलोग्राम होता है। एक साल में यह 9 किलोग्राम होता है। दो साल में यह 11.5 किलोग्राम होता है। एक लड़के का जन्म पर औसत वज़न 3.3 किलोग्राम होता है। एक महीने में एक लड़के का औसत वज़न 4.4 किलोग्राम होता है। तीन महीने में यह 6.4 किलोग्राम होता है। छह महीने के लड़के का औसत वज़न 8 किलोग्राम होता है। एक साल में यह 9.6 किलोग्राम होता है। दो साल में यह 12.12 किलोग्राम होता है। अब आइए इस तालिका में एक लड़के के औसत वज़न को देखें। यह कॉलम एक लड़के के हर दिन के औसत वज़न के बढ़ने को दिखाता है। यह कॉलम एक लड़के के हर सप्ताह के औसत वज़न के बढ़ने को दिखाता है। पहले हफ़्ते में हर दिन 28.5 ग्राम वज़न बढ़ता है।
और पहले हफ़्ते में कुल वज़न 200 ग्राम होता है। पाँचवें हफ़्ते में वज़न 42.8 ग्राम हर दिन बढ़ता है और पाँचवें हफ़्ते में कुल वज़न 300 ग्राम बढ़ता है। नौवें हफ़्ते में वज़न 28.5 ग्राम हर दिन बढ़ता है। नौवें हफ़्ते में कुल वज़न 200 ग्राम बढ़ता है। वृद्धि चार्ट को समझते समय उन स्थितियों के लिए सतर्क रहें जो समस्या का संकेत देती हैं। एक शिशु की वृद्धि रेखा में तेज गिरावट वृद्धि में समस्या का संकेत देती है। यदि किसी शिशु का वज़न ज़्यादा हो तो भी उसकी वृद्धि में तेज गिरावट नहीं होनी चाहिए। तेज़ी से ज़्यादा वज़न घटना किसी भी शिशु के लिए स्वस्थ नहीं होता। ज़्यादा वज़न वाले शिशु को लंबाई में बढ़ते हुए अपना वज़न बनाए रखना चाहिए। दूसरी ओर वृद्धि रेखा का तेज़ी से बढ़ना कभी-कभी स्वस्थ होता है। यह चार्ट अरुण का वज़न छह महीने की आयु तक पचासवीं परसेंटाइल रेखा पर दिखाता है। यह पर्याप्त और प्रभावी स्तनपान के कारण हुआ। फिर सातवें महीने में उसका वज़न घटकर पंद्रहवें परसेंटाइल रेखा पर आ गया। छह महीने पूरे करने के बाद उसे पर्याप्त पूरक आहार नहीं मिला। वह बीमार भी था और उसे दस्त भी लगे थे। फिर आठवें और नौवें महीने में उसका वज़न बढ़ने लगा। इन महीनों में उसे पर्याप्त मात्रा में माँ का दूध और पूरक आहार मिला। इसीलिए उसका वृद्धि चार्ट बढ़ता हुआ दिखता है। एक भारतीय शिशु का जन्म पर औसत वज़न 2.7 किलोग्राम होता है। इसीलिए पहले कुछ महीनों में उनकी वृद्धि रेखा का बढ़ना ज़रूरी है। स्तनपान की सही तकनीकों से भी चार्ट में वृद्धि दिखती है। इस चार्ट से पता चलता है कि सुप्रिया का वज़न जन्म पर पचासवें परसेंटाइल रेखा पर था। फिर पहले महीने में उसका वज़न घटकर पंद्रहवें परसेंटाइल रेखा पर आ गया। यह गलत तरीके से हुए स्तनपान के कारण हुआ।
उसकी माँ को शिशु के स्तन से गहरे जुड़ाव के लिए सही स्तनपान तकनीक सिखाई गई। एक महीने के अंदर ही सुप्रिया का वज़न बढ़कर पचासवें परसेंटाइल रेखा तक पहुँच गया। पर जानवरों का दूध या पाउडर वाला दूध पीने वाले शिशुओं का वृद्धि चार्ट का तेज़ी से बढ़ने में खतरा होता है। यदि उनका वज़न तेज़ी से बढ़ता है तो वे एक वर्ष की आयु में ज़रूरत से ज़्यादा वज़न वाले हो सकते हैं। किसी भी शिशु के लिए वृद्धि में दूसरी समस्या है एक सपाट वृद्धि रेखा या वृद्धि का ठहराव। एक सपाट वृद्धि रेखा, जिसे ठहराव भी कहा जाता है, आमतौर पर एक समस्या का संकेत देती है। यदि किसी शिशु की लंबाई या उसका वज़न काफ़ी समय तक एक सा ही रहता है तो शिशु बढ़ नहीं रही है। वृद्धि काल में एक महीने का ठहराव भी एक संभावित समस्या का संकेत है। ये सिर्फ़ ज़रूरत से ज़्यादा वज़न वाले शिशु पर लागू नहीं होता। यह शिशु लंबाई के बढ़ते हुए अपना यही वज़न बनाए रख सकता है। ऐसा करने पर उसकी लंबाई के हिसाब से उसका वज़न सही लगेगा। एक और तरह की समस्या है धीमी वृद्धि। पूजा का हर महीने औसत वज़न महज 500 ग्राम बढ़ता है। पचासवीं परसेंटाइल रेखा पर उसका जन्म का वज़न औसत था, पर यहाँ हम देख सकते हैं कि वह केवल तीन महीनों में ही कुपोषित हो गई। पचासवें परसेंटाइल रेखा पर वापस आने के लिए उसे प्रभावी स्तनपान की ज़रूरत है। शिशु के वृद्धि का मूल्यांकन करने के लिए कृपया वृद्धि चार्ट का पालन करें। यदि किसी कारण से वृद्धि में समस्या आती है तो पर्याप्त उपाय ढूंढें और उसका पालन करें। अब यह ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।